Okay, Fantastic Beast the Secret of Dumbledore इतने बड़े नाम वाली फिल्म हो चुकी है रिलीज, जो harry Potter फिल्म Franchise की, जिसमें आठ मूवीज ऑलरेडी थे, उसके प्रीक्वल का Third Part है। उफ। वेल हेलो, मेरा नाम है Yogi और हमारी मुलाकात बार बार होगी। देखो, harry Potter फिल्म के लेगेसी को आगे बढ़ाने के लिए जो प्रीक्वल सीरीज इन्होंने निकाली है, अब इसका Third Part देखने के बाद मुझे ऐसा लग रहा है पर्सनली कि क्या इसकी जरूरत है? आई I mean mean, क्या सच में इसकी जरूरत है कि बस फिल्म्स बनाना है इसलिए बनाते जा रहे हो? और इस फिल्म में यानी Secrets of Dumbledore में कौन से बड़े सीक्रेट्स आपने बता दिए? देखिए, ऐसा नहीं है कि फिल्म खराब है, फिल्म बढ़िया है, विजुअल्स लाजवाब है, क्लाइमैक्स अच्छा है, इसमें दिखाए गए क्रीचर्स, सॉरी क्रीचर्स नहीं बोल सकते, फैंटास्टिक बीस्ट जो है वो बहुत ही कमाल के है, और वो harry Potter की याद दिलाने वाला नोस्टाल्जिया Music. ओके सॉरी, वो जब बैकग्राउंड में बजता है ना तो एक अटैचमेंट सा हो जाता है उस फिल्म के साथ, पर वो जल्दी से टूट भी जाता है जब सारे नए नए कैरेक्टर्स नई स्टोरी के साथ दिखाई देते हैं। अब देखिए, स्टोरी वैसे Dumbledore के पास्ट की है जिसमें उनके कुछ सीक्रेट्स बताए गए हैं, पर वो इतने भी ज्यादा खास नहीं है कि उस पर पूरी फिल्म ही बना दी जाए। अगर किसी एक फिल्म में उनके पास्ट को पंद्रह मिनट के लिए भी दिखा देते तो भी चल जाता। अब क्योंकि ये फिल्म harry Potter Franchise से जुड़ी हुई है तो ऑब्वियस है कि लोग उसको कंपेयर करेंगे, पर टू बी वेरी ऑनेस्ट, इस फिल्म को या फैंटास्टिक बीस्ट के तीनों पार्ट्स को किसी भी तरीके से harry Potter के फिल्म्स के साथ कंपेयर किया ही नहीं जा सकता। उसके स्टोरी टेलिंग का लेवल ही कुछ अलग था, उसके कैरेक्टर्स हमें समझ में आते थे, उसके कैरेक्टर्स का ओरिजिन हमें समझ में आता था। बट यहाँ स्टोरी कहाँ से और क्यों शुरू होती है और जो कैरेक्टर्स नए नए आ रहे हैं वो क्यों और कहाँ से आ रहे हैं, उसे समझना थोड़ा मुश्किल सा हो जाता है। इस फिल्म की स्टोरी पिछली के एंड से शुरू होती है और अब Dumbledore को पता है कि ये जो Grindelwald है वो जादूगरी की दुनिया में से मगलुओं को खत्म कर देना चाहता है और उसके लिए उसे विजार्डिंग वर्ल्ड का लीडर बनना पड़ेगा, इसीलिए इसमें इलेक्शन वगैरह भी दिखाया गया है। अब वो इलेक्शन जीतेगा या नहीं, या वो अपने मकसद में कामयाब होगा कि नहीं, वो आप फिल्म में देख सकते हो। मूवी ऑलमोस्ट ढाई घंटे की है और मूवी के स्टार्टिंग के कुछ एड्स और इंटरवल पकड़ के चले तो पौने तीन घंटे आपको थिएटर में रहना पड़ेगा। और ये टाइम मैं इसलिए काउंट कर रहा हूं क्योंकि मूवी थोड़ी स्लो है, फर्स्ट हाफ भी और दूसरा हाफ भी। मुझे ऐसा लगा कि Dumbledore की कहानी पर फोकस करने के बजाय ये स्टोरी अलग अलग स्टोरीज को Dumbledore के साथ जोड़ रही है, जो शायद आगे की फिल्म्स के लिए जरूरी भी हो और नए नए कैरेक्टर्स को डेवलप करने के लिए भी जरूरी हो। पर स्टोरी को आगे बढ़ाते वक्त कैरेक्टर का डेवलपमेंट थोड़ा स्लो हो जाता है। पर अगर इसमें कुछ अच्छा था तो वो थे इसके विजुअल्स और जेकब कोवास्की, उसके भोलेपन से निकली कॉमेडी आपको जरूर हंसाएगी। और एक और सीन में जिसमें वो न्यूट स्कैमेंडर केकड़ों के साथ डांस कर रहा है, वो सीन अच्छा था क्योंकि वो आपके चेहरे पर स्माइल लाएगा। थोड़ा बिलीवेबल नहीं था, पर ये harry Potter वाले आपको कुछ भी बिलीव करवा सकते हैं। पर एक चीज मैंने नोटिस की कि ये सीन जो आप ट्रेलर में देख रहे हो वो एक मिरर शॉट है जो मूवी में आपको उल्टा दिखाई देगा, मतलब सीधा दिखाई देगा। इस फिल्म में बहुत से शॉट्स ऐसे हैं जिसमें दो कैरेक्टर सिर्फ एक दूसरे से बात ही कर रहे हैं। एक्शन और जादूगरी थोड़ी कम है और कह सकते हैं कि ये मूवी आप अपने पूरी फैमिली के साथ देख सकते हो, क्योंकि ऐसा वैसा का कोई सीन इसमें नहीं है, not even a single kiss. बस एक ही चीज है, यहाँ इस फिल्म में Dumbledore और Grindelwald को नहीं, ये तो सीक्रेट है ना, और बताऊंगा तो स्पॉइलर भी हो जाएगा। तो जाइए, अगर आपके पास कोई दूसरा काम नहीं है या आप harry Potter फिल्म्स के तगड़े वाले फैंस हो तो आराम से इस मूवी को देख सकते हो। पर अगर आप एक ऐसे शख्स हो जिन्होंने इसके पहले वाले पार्ट्स देखे ही नहीं और डायरेक्टली ये वाली मूवी देखने जा रहे हो तो रुको, फ्यूज उड़ जाएगा तुम्हारा। पहले वाली दो फिल्म्स देखो, फिर ये वाली देखना, शायद फिर कुछ समझ में आ जाए। मैं दूंगा इस मूवी को 2.5 आउट ऑफ 5 स्टार्स। मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय।